हर यूम पेरे दर्सकों, पेरे मित्रों, स्वाकते आप सभी का दैनोलोस ग्रू के इस रूप चनल पर आज है दिवाली, महालक्षमी के आगमन का पर्व होता है दिवाली तो इस दिन क्या करें और क्या नहीं पूरी जानकारी आपको बताएंगे इस वीडियो में इस रूप पर दिवाली जगों के साथ करें इन बारहे लोगों की पूजा और दिवाली लक्षमी पूजन के गयारे नियम जानेंगे और बताएंगे इस वीडियो में दिवाली पर क्या ना करें और क्या करना चाहिए आज रहिवार यानि 12 नॉंबर को दिवाली है और इस पर्व पर मालक्षमी का आगमन होता है दिवाली की रात घर को रोसनी रंगोली और फूलों से सजाया जाता है दिवाली पर सुर्यास्त के बाद मालक्षमी की पूजा होती है और फिर घर के अंदर और बाहर सबी जगहों पर दीपक चलाये जाता है हर वर्ष हिंदू पंचांग के अनुसार कार्थिक महा के क्रस्ण पक्ष की अमावस्या दिती पर दीपा वली का तेहवार मनाय जाता है दीवाली की राद मालक्षमी के साथ बुधी की दाता और विग्न हरता स्री गडेश की पूजा अराधना करके सुख समरद्धी और वैभो की मनों कामनाय मांगी जाती हैं दीवाली पर मालक्षमी की पूजा और दीपक जलाने पर देवी लक्षमी की विशेस कृपा मिलती है और घर में सुख समरद्धी हमेशा बनी रहती है मालक्षमी की आगमन पर्व दीपाली पर है जानते हैं क्या करना चाहिए और क्या नहीं तो बता दे की दीवाली पर क्या करें तो दीपा वली की राद तेरह जगों पर जलाएं दीपक तो सबसे पहले घर के मुख द्वार के दोनों तरब दीपक जलाएं और घर के पास इस्तित चौरहाय पर जलाएं तोलसी के पौधे के पास जरू दी कुप के पास घर के चारो कोनों में चार मुख वाले दीपकल स्टोर रूम और बातरूम में भी दीपक जलाएं तो दीपक चलाते समय इस मंद्र का करें जाब सुभम करोती कल्यानम आरोग्यम धन संबदा सत्र बुद्धी विनासाए दीव जोती नमोस्तते मा लक्षमी की कुल देवता, कुल देवी, कलस, नवग्रह, वास्तु देवता, तुलसी और पीपल की पूजा करनी जाएं धीपा वली पूजन उत्तर या उत्तर पूर्दिशा में करना सुभ माना गया हैं साधर का मुख उत्तर या पूर्दिशा की ओर होना चाहिए धीपा वली पूजन में मिट्टी के लक्ष्मी गड़ेश की मूर्थियां होनी चाहिए बैठी हुई देवी लक्ष्मी मूर्थिया चित्र और दोनों हाथों से धन बरसा रहे हो लक्ष्मी जी लाल वस्तर पहन कर और कमल की आसन पर राजमान हो लक्ष्मी जी की पूजा के दीपक उत्तर दिसा मे हो पूजा में घीया तेल की दीपक जलाए लक्ष्मी पूजन में स्रीयंत्र कोड़ी और गुम्ति चक्र जरूर होने चाहिए लक्ष्मी पूजा प्रदोसकाल इस्थिर लगन और निसितकाल में करना फलदाई है पूजन कष्मी सिंदूर या रोली से दोनों तरब स्वास् जरूर बोले तो दीवाली पर क्या ना करें नसे के सिवन से बचें वाद विवाद से बचें दीवाली की साम को ना सोएं किसी इस्तरी का अपमान ना करें दीवाली के साम को जहड़ू ना लगाएं